Hello students, welcome back to organise knowledge channel. और आज की जो वीडियो है उसमें डिस्कस करेंगे worksheet number ten for class eighth. सामाजिक विज्ञान की बच्चों ये worksheet है जो आपके लिए ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त two thousand twenty one के लिए शेड्यूल की गई है। आज की जो worksheet है बच्चों उसमें हम चैप्टर टू जो हमारा है व्यापार से साम्राज्य तक, उसी को कंटिन्यू करेंगे और कंटिन्यू करते हुए हम इसको आगे पढ़ेंगे। सो worksheet शुरू करने से पहले बेटा प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन वो समय से मिल जाए। सो, आज की worksheet में आपको क्या दिया गया है, कंपनी की फौज, ठीक है। तो अंग्रेज़ जो है अपनी सेना को सिपाही यानी क्या कहते थे, आर्मी कहते थे, सिपाही कहा जाता था अंग्रेज़ जो की जो सेना थी उसको। जहाँ मुग़ल फौज मुख्य रूप से घुड़सवार और पैदल सेना थी जिन्हें तीरंदाजी और तलवारबाजी का प्रशिक्षण दिया जाता था, वहीं ब्रिटिश सेना में सिपाही मास्केट यानी पैदल सैनिकों के द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली भारी बंदूक और मैचलॉक जो बारूद को माचिस से चिंगारी देने वाली बंदूक से लैस होते थे। यानी यहाँ पर क्या बताया गया है कि जो ब्रिटिश सेना थी वो बहुत ही ज़्यादा जो हथियार हैं, आधुनिक हथियार हैं, उनसे लैस थी, जबकि जो मुग़ल सेना थी वो मुख्य रूप से घुड़सवार, पैदल सेना जिसमें तीरंदाजी, तलवारबाजी आदि का ही उनको प्रशिक्षण दिया जाता था। अब इसमें आपको जो इम्पोर्टेंट यहाँ पे पॉइंट है वो है मास्केट क्या होता है। मास्केट यानी पैदल सैनिकों के द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली भारी बंदूक, और मैच लॉक क्या होता है, बारूद को माचिस से चिंगारी देने वाली बंदूक। अब हम करेंगे यहाँ पे मुगल फौज और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की फौज में अंतर क्या था। तो जो मुगल फौज थे वो मुख्य रूप से सवार यानी प्रशिक्षित घुड़सवार और पैदल सैनिक थे, जबकि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की फौज में जो है अधिकतर जो है क्या थे, पैदल सेना थे। मुगल फौज में सवारों का दबदबा, पैदल सैनिक कम यानी घुड़सवार ज़्यादा थे। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की फौज में सवारों की कम संख्या लेकिन पैदल सैनिक जो है वो अधिक थे। मुगल फौज में तीरंदाजी और तलवारबाजी से निपुण सेना थी, जबकि ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की फौज वो बंदूक चलाने में निपुण सेना थी। मुगल फौज विशाल पेशेवर प्रशिक्षित सेना नहीं, आवश्यकता पड़ने पर ग्रामीण सशस्त्र किसान भी सैनिक। यानी जो मुगल फौज थी वो जो है बिल्कुल एकदम आप कह सकते हो ट्रेंड जो सेना है वो नहीं थी, और अगर आवश्यकता पड़ती थी तो जो गांव के लोग हैं वो भी सैनिक हो जाते थे। जबकि जो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की फौज थी उनका यूरोपीय ढंग से अभ्यास कराया गया था और अनुशासन, पेशेवर और प्रशिक्षित सेना थी।
तो यहाँ से आप जो है मुगल फौज और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की फौज, उसमें क्या अंतर था वो कर सकते हैं। उसके बाद देखिए, अनुशासित और पेशेवर सिपाहियों की सेना खड़ी करने के चक्कर में अंग्रेज कई बार जाति और समुदाय की भावनाओं को नज़रअंदाज कर देते थे, पर सिपाही किसी ना किसी समुदाय के सदस्य तो थे ही। यानी वो क्या करते थे, वो अनुशासित और पेशेवर सिपाहियों की सेना जो है वो चाहते थे और इस चक्कर में वो जाति और समुदाय जो भावनाएं होती हैं उनको नज़रअंदाज कर देते थे। ठीक है, यानी जो भर्ती उनके द्वारा जो कराए गए जाते थे सैनिक, वो किसी न किसी समुदाय इंडिया के ही थे, तो किसी न किसी समुदाय से वो बिलोंग करते ही थे। अपने जीवन और अपनी पहचान के एहसास में आने वाले बदलाव को सिपाहियों ने किस रूप में देखा, यह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में स्पष्ट झलकता है। जैसे उसमें हमने पढ़ा था कि अठारह सौ सत्तावन का जब विद्रोह हुआ था तो किस तरह से उनको पता चलता है कि कारतूसों के अंदर जो है गाय सुअर की चर्बी है और वो उनको मुंह से तोड़ते थे, तो इसीलिए बाद में उनको पता चलता है। तो इस तरह से जो है ये एक विद्रोह की, जो आप कह सकते हो कि अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ, उसमें ये भी एक मेन कारण था। व्यापार से साम्राज्य तक नामक इस पाठ के सारांश के रूप में हम कह सकते हैं कि ईस्ट इंडिया कंपनी एक व्यापारिक कंपनी से बढ़ते बढ़ते एक भौगोलिक औपनिवेशिक शक्ति जो है वो बन गई। यानी वो व्यापार जो है व्यापार से शुरू किया था और धीरे धीरे उसने पूरे जो इंडिया है उसके ऊपर एक तरह से अपना हक जमा लिया। उन्नीसवीं सदी की शुरुआत में नई भाप तकनीक आने से यह प्रक्रिया और भी तेज हो गई। तब तक समुद्र मार्ग से भारत पहुंचने में छः से आठ माह का समय लगता था और अब समुद्री जहाज से केवल तीन हफ्तों में जहाज की यात्रा से भारत पहुंचा जा सकता था। अतः ज़्यादा से ज़्यादा अंग्रेज़ और उनके परिवार भारत जैसे दूर देश में आने लगे। ठीक है, अठारह सौ सत्तावन तक भारतीय उपमहाद्वीप के तिरसठ प्रतिशत भूभाग और अठहत्तर प्रतिशत आबादी पर कंपनी का सीधा शासन वो स्थापित हो चुका था। देश का शेष भाग और आबादी पर कंपनी का अप्रत्यक्ष प्रभाव था। सरकार व्यवहारिक स्तर पर इस भारत को अपने नियंत्रण में ले चुकी थी। तो हमने पढ़ा किस तरह से व्यापार से जो है उन्होंने पूरा साम्राज्य यहाँ पर बसा लिया और जो समुद्री मार्ग से भारत में पहुंचने पर केवल छः से आठ महीने का समय लगता था, अब केवल तीन हफ्तों की जहाज़ की यात्रा से ही भारत पहुंचा जा सकता था और इस बात का बहुत ज़्यादा फ़ायदा उन्होंने उठाया और अठारह सौ सत्तावन आते आते उन्होंने बहुत सारे भूभाग पर अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया था। अब देखिए, यहाँ पे बहुत ही आसान से तीन प्रश्न दिए गए हैं। पहला जो प्रश्न है, मुगल फौज और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी की फौज में कोई दो अंतर बताइए। तो बच्चों यहाँ से आप अंतर देख सकते हो, यहाँ पे देखो ये जो है चार अंतर आपको दिए गए हैं, बहुत ही आसान है। तो यहाँ से कोई भी दो अंतर आप यहाँ से लिख सकते हो। ये आपका क्वेश्चन नंबर वन का आंसर हो जाएगा। तो वीडियो पॉज करके बेटा आप इसका आंसर लिख सकते हो। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नंबर टू है, भारतीय जनता सिपाही के रूप में कंपनी के लिए काम क्यों करती थी? तो भारतीय जनता सिपाही के रूप में कंपनी के लिए काम करने के कई जो है कारण थे, ठीक है। एक कारण कि जो लोग हैं वो उसकी कंपनी में रहकर ये सीख देखना चाहते थे, उसकी अंदर की बातें जानना चाहते थे, जो राष्ट्र सेवी थे। दूसरा, जो कंपनी है वो दबाव भी डालती थी लोगों पर काम करने के लिए, और एक तरह से कंपनी में काम करना लोगों के लिए जीविका का साधन भी था, ठीक है। सो यहाँ से आप आंसर लिखेंगे कि फर्स्ट है उन्हें कंपनी में काम करने के लिए मजबूर किया जाता था, और सेकंड आप लिखेंगे वे कंपनी की आंतरिक गतिविधियों को जानने के लिए काम कर रहे थे, ठीक है। तो वो कंपनी के अंदर की जो गतिविधियां हैं उनको जानने के लिए, ताकि वो उनकी कमजोरी को समझ सकें, इसके लिए भी वो काम करते थे। नेक्स्ट देखिए बच्चों, ये सेकंड क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। थर्ड देखिए, थर्ड क्वेश्चन है मास्केट और मैचलॉक क्या थे? तो हमने अभी ऊपर पढ़ा कि मास्केट और मैचलॉक जो है वो क्या थे। तो यहाँ से आप लिखेंगे, देखिए मास्केट यहाँ से लिखेंगे पैदल सैनिकों के द्वारा इस्तेमाल की जाने वाली भारी बंदूक, और मैचलॉक भारत को माचिस से चिंगारी देने वाली बंदूक। तो ये जो है पॉइंट आप इसमें लिख देंगे, मैचलॉक के बारे में भी और मास्केट के बारे में भी। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये थी बच्चों आपकी आज की SST की worksheet. आई होप सभी स्टूडेंट्स को क्लियर है। कोई भी डाउट है पूछ सकते हो। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। So thank for thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट worksheet के साथ। Take care.